चलिए इस वीडियो में हम rational exponent से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। जैसे कि पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, determine whether each expression is equivalent to seventh root of v cube. अब हमें यहाँ पे तीन एक्सप्रेशंस दिए हुए हैं और हमें बताना है कि इनमें से कौन इस दिए हुए एक्सप्रेशन के बराबर है। तो पहले तो हम इसे एक सिंपल से फॉर्म में लिखने का कोशिश करते हैं कि आखिर दिया क्या हुआ है। तो हमें दिया हुआ है v cube और इसका यहाँ पे सेवेंथ रूट ले लिया गया है। इसका यह मतलब हुआ कि जो सेवेंथ रूट है इसका मतलब हुआ कि इस अंदर वाली क्वांटिटी पे जो एक्सपोनेंट ऊपर लगा हुआ है वो है वन अपॉन सेवन। इसको हम ऐसे इंटरप्रेट कर सकते हैं we cube अंदर वाली चीज, इस सेवेंथ रूट को हम ऊपर लगा देंगे वन अपॉन सेवन। तो जब एक एक्सपोनेंट के ऊपर एक दूसरा एक्सपोनेंट लगा रहता है तो हम उन दोनों exponents को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हो जाएगा v और इसके ऊपर आ जाएगा three times one upon seven, यानी कि v to the power three upon seven के बराबर ये इस दिए हुए एक्सप्रेशन की वैल्यू हो जाएगी। तो अब आइए देखते हैं कि कौन सा एक्सप्रेशन इससे मैच हो रहा है। तो v to the power three upon seven ये हो जाएगा, तो ये इक्विवेलेंट होगा, ये इससे इक्विवेलेंट हो जाएगा v to the power three या फिर v cube इसकी पावर वन अपॉन सेवन। ठीक है, बिल्कुल सही है, ये भी हमें यहाँ पे मिला था, तो ये भी इक्विवेलेंट हो जाएगा। अब इस पहले वाले की अगर बात करें तो आइए इसे भी हम एक सिंपल से फॉर्म में तोड़ें। तो ये यहाँ पे हमें दे देगा, हमें दिया हुआ है क्यूब रूट ऑफ v और उसकी पावर है सेवन। अब क्यूब रूट ऑफ v का मतलब हुआ v की पावर वन अपॉन थ्री, v इसकी पावर वन अपॉन थ्री और इसके ऊपर फिर से सेवन लगा हुआ है। तो अब यहाँ पे एक पावर के ऊपर दूसरी पावर लगी हुई है, तो अब हम इन दोनों exponents को आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो हमें मिल जाएगा v to the power one upon three times seven, यानी कि v to the power seven upon seven upon three के बराबर, जो कि एकदम क्लियरली दिख रहा है कि ये इससे एकदम अलग है। यहाँ पे एक्सपोनेंट में है थ्री अपॉन सेवन और यहाँ पे है सेवन अपॉन थ्री, तो ये इक्विवेलेंट नहीं होगा दिए हुए एक्सप्रेशन के। आइए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं हमें क्या दिया हुआ है। ये the following equation is true for g greater than equal to zero. जो इस रेडिकल के अंदर, इस, इस साइन को हम लोग रेडिकल साइन बोलते हैं, इस वाले साइन को हम रेडिकल साइन बोलते हैं, तो इसके अंदर जो क्वांटिटी दी हुई है ये greater than equal to zero है, यानी कि ये पॉजिटिव या फिर जीरो हो सकती है। And d is a constant, इसकी जो यहाँ पे एक्सपोनेंट है d, ये एक कांस्टेंट वैल्यू है। और हमें यहाँ पे एक्सप्रेशन दी हुई है कि g to the power five का सिक्स्थ रूट वो g to the power d के बराबर है। What is the value of d, अब ये हमें बताना है। तो एक काम करते हैं, पहले इस लेफ्ट हैंड साइड को थोड़ा हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पे क्या मिल जाएगा, हमें दिया हुआ है G इसके ऊपर फाइव और इसका यहाँ पे सिक्स्थ रूट लगा हुआ है। तो अंदर वाली क्वांटिटी को तो हम जो का तो लिख देते हैं। इस रेडिकल साइन को, सिक्स्थ रूट को हम यहाँ पे ठीक से लिखते हैं वन अपॉन सिक्स। इस सिक्स्थ रूट का मतलब हुआ पावर वन अपॉन सिक्स। अब g to the power five के ऊपर वन अपॉन सिक्स पावर लगा हुआ है, तब हम इन दोनों powers को आपस में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा g to the power five times one upon six, यानी कि g to the power five upon six के बराबर। अब g to the power d के ये बराबर है, तो g तो ये रहा, इसकी पावर d यानी कि इसकी पावर फाइव अपॉन सिक्स, यानी कि यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जो d की वैल्यू है वो फाइव अपॉन सिक्स हो जाएगी। तो इस चीज़ को हम यहाँ डाल देते हैं, d की वैल्यू हो जाएगी फाइव अपॉन सिक्स के बराबर। इसी तरीके से अगर हम अगले क्वेश्चन पे आए तो देखते हैं इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है। The following equation is true for x greater than zero and d is a constant. अब हमें यहाँ पे एक इक्वेशन दिया हुआ है one upon seventh root of x। x का यहाँ पे सेवेंथ रूट ले लिया गया है और इसकी वैल्यू है x to the power d के बराबर। तो अब हमें d की वैल्यू पता करनी है। तो आइए पहले हम इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं। तो वन अपॉन एक्स का सेवेंथ रूट हमें दे दिया गया है, यानी कि इसका मतलब हुआ वन अपॉन सेवेंथ रूट का मतलब हुआ कि x का एक्सपोनेंट हो जाएगा वन अपॉन सेवन के बराबर। अब यहाँ पे x के ऊपर जो भी एक्सपोनेंट है वो डिनोमिनेटर में है, यानी कि ये जो base है x, हमने उसका यहाँ पे रेसिप्रोकल ले लिया है और ये तभी पॉसिबल होता है जब पावर नेगेटिव हो, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं x to the power negative one upon seven. क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव है तो हम इस base का रेसिप्रोकल ले लेंगे और इस पावर का पॉजिटिव करके हम इसके ऊपर लगा देंगे और ये हमारा x to the power d के बराबर था। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि जो d की वैल्यू है वो नेगेटिव वन अपॉन सेवन के बराबर। तो इस चीज़ को हम यहाँ लिख देते हैं कि जो d हो जाएगा वो हो जाएगा नेगेटिव वन अपॉन सेवन के बराबर।